दानिश भाई क्या बोलेंगे?
और भाई ये पार्सल करनी है।
यहाँ बिरयानी को किया जा रहा है मिक्स और ये है ये पार्सल ये देख कितनी देर में फिनिश हो जाती है?
दस मिनट पंद्रह मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा। मैंने अगला ऑर्डर पतीले का दे दिया, ये पतीला खत्म होने वाला है।
भाई मेरी को हल्का
मसाला लिख के डाल दूं इसमें?
मसाला लिख के। ओ ओ ओ भाई ये देखें ना, ये क्या है भाईजान।
तो भाई रात के साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और अचानक दिल तो पागल है, दिल दिल कहता है बिरयानी खाने चलो कहीं। ढूंढी पूरी Karachi में बिरयानी कहीं मिली नहीं। फिर किसी ने बताया कि भाई gulistan-e-johar में mamu biryani पे आपको बिरयानी मिल जाएगी और सिर्फ रात को ग्यारह और बारह बजे नहीं, सुबह चार बजे पाँच बजे भी आपको बिरयानी मिलेगी। तो भाई इधर आ गए हैं और ये देखें आप, दीदार करें आप बिरयानी का। और बिरयानी जो है वो यहाँ पर अभी खाएंगे और फिर आपको रिव्यू देंगे कि बिरयानी कैसी है। चले फिर बिरयानी के अंदर।
तो दोस्तों आज हम मौजूद हैं gulistan-e-johar में। मरकज़ी सड़क जो है ये gulistan-e-johar की है। यहाँ पर mamu biryani एंड पकवान सेंटर मौजूद है और यहाँ पर आने की वजह जो बनी वो सिर्फ ये बनी कि जिस वक्त हमें बिरयानी खाने की तलब हुई उस वक्त यहीं पर एक ऐसी जगह मेरी नॉलेज में जहाँ पे ताज़ी बिरयानी दस्तयाब है।
नया आ गया भाई, नया।
अच्छा, यहाँ पर इनकी काफ़ी सारी ब्रांचेज़ और भी हैं mamu biryani एंड पकवान सेंटर की, लेकिन gulistan-e-johar की ब्रांच को जो है वो शुरू किए अभी कुछ दिन हुए और यहाँ पर आपको बिरयानी ना सिर्फ रात को बल्कि सुबह छः बजे तक आपको यहाँ पर बिरयानी दस्तयाब है। बिरयानी बहुत इकनॉमिकल प्राइस में है। चावल आप देख सकते हैं कि किस कैटेगरी का चावल ये अपनी बिरयानी को बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो आज जो है वो हम दोस्तों के साथ प्लान बना रात को लेट नाइट बिरयानी खाने का। आ, तो जो भी अवेलेबल ऑप्शन थे उसमें mamu biryani एक तो नियरेस्ट है और उसके अलावा जो है यहाँ की बिरयानी सुना है बहुत मज़ेदार भी है। तो आज हम यहाँ पर बिरयानी खाएंगे और चेक करेंगे कि बिरयानी कैसी है। बाकी यहाँ पर जो है वो आपको हर वक्त ताज़ी बिरयानी मिलती है क्योंकि इनके इनका पकवान सेंटर पीछे ही है और वहाँ पर जो है वो बिरयानी पकती रहती है और यहाँ आती रहती है। काउंटर पे सेल होती रहती है, छोटा सा रेस्टोरेंट है, बैठने की जगह है, फैमिली रूम भी है। आप आराम से बैठकर जो है बिरयानी को एंजॉय कर सकते हैं। अभी अभी आपके सामने पतीला जो है वो ताज़ा ताज़ा ये पतीला किचन से आया है और ये क्लोज शॉट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ बिरयानी के। चावल का साइज़ आप देख सकते हैं और बिरयानी का कलर और इसका अरोमा जो है वो इतना ज़बरदस्त था कि मुझसे रहा नहीं जा रहा था। और ताज़ी ताज़ी बिरयानी जो है यहाँ पर इस वक्त ये mamu biryani की जो ऑनर है यासिर भाई ये निकाल रहे हैं।
ये देख कितनी देर में फिनिश हो जाती है?
दस मिनट पंद्रह मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा। ये अभी आपके सामने सामने ख़त्म हो।
तो जी आपने यासिर भाई की ज़बानी सुना कि यहाँ पर जो है वो बिरयानी हर चेयर आधे घंटे के अंदर ही पतीला ख़त्म हो जाता है और नया पतीला जो है वो लाइन में लग जाता है।
चिकन वाली चार
गर्मा गर्म बिरयानी जो है वो आप इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा गोश्त की बिरयानी तो आप खा ही सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो आप आलू वाली बिरयानी भी आप खा सकते हैं यहाँ पर, और उसके प्राइस यकीनन जो है वो गोश्त वाली बिरयानी से काफ़ी कम है। प्राइस लिस्ट भी मैं आगे जाकर आपको दिखाऊंगा। तो अभी जो है वो आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है वो हमारे खाने के लिए बिरयानी यहाँ निकाली जा
और भाई मसाला तेज़ है आपका?
नहीं नहीं हल्का भाई, बिल्कुल हल्का,
रही है।
बिल्कुल हल्का।
बिल्कुल हल्का
मसाला लिख के डाल दूं इसमें?
मसाला लिख के। ओ ओ ओ भाई,
लिखने की भी जरूरत नहीं, सिर्फ फूक दे।
ये देख रहे हैं ये क्या है? पूछे क्या है ये? ये लोग तड़प रहे हैं बच्चे की तरह।
भाई रायता भी दे, रायता भी दे।
तो भाई ये क्या है, ये क्या है, क्या है?
भाईजान कमाल,
इनका माल कितना हो गया?
ये मेरी बिरयानी और तुम पहले आवाज चेक कर लो।
तो जी बिरयानी यहाँ आती रहती है और बिरयानी सेल होती रहती है। इस वक्त भी रात के कोई साढ़े बारह बजे का वक्त है और यहाँ पर जो है वो आप देख रहे हैं गर्मा गर्म बिरयानी जो है वो पार्सल की जा रही है। ये इनकी रेट लिस्ट है और mamubiryani जो है इनका मेन्यू है पूरा यहाँ पर। इसके अलावा आप ऑर्डर पे भी जो है यहाँ से बिरयानी बनवा सकते हैं। चिकन बिरयानी है, बीफ बिरयानी भी इनके पास अवेलेबल होती है और सादी बिरयानी जो है यानी आलू वाली बिरयानी वो आप खा सकते हैं।
जब आप डाइटिंग पे हो और आपको भूख भी कमाल लगी हो,
तैयार कर रहे हैं, इसमें क्या प्राइस होंगे?
अब ये बिरयानी बोल रही है, अब हाथ मत रोकना, अब तोड़ दो सारे बंधन।
साथ अगर हम रायता पसंद करें, जो लोग रायता फोर्टी रुपीज़ का रायता।
मालिक, अगर आपका मसालेदार बिरयानी खाने का दिल चाह रहा है, मज़ेदार और मसालेदार दोनों, तो भाई ये राइट प्लेस है। हाँ, हम मैं समझ रहे थे कि इतनी अच्छी नहीं होगी, लेकिन बिरयानी कमाल निकली रायते के साथ, तो यकीन माने। और जो सबसे कमाल बात है कि सुबह छः बजे तक अगर आपका बिरयानी खाने का दिल है, मामू gulistan-e-johar आ जाइए।
क्या प्राइस है उसकी?
बासित भाई कैसी लगी बिरयानी आपको?
भाई वही जायका है जो कि आपको नसीब पे और फरहान पे मिलता है, वही वाले एक स्टैंडर्ड चल रहा है यहाँ पे। पर यहाँ पे जो है ना छः सात पॉइंट्स हैं जो कि अच्छे हैं, उस वजह से ये सुपीरियर हो जाती है थोड़ी उन सबसे।
वो आपने अपनी वीडियो में भी कवर किए होंगे। एक तो सुबह तक आपको मिलती है, रेट अच्छे हैं, क्वांटिटी अच्छी है, साफ़ सफाई है, क्वालिटी है, सामने बन रही है, ये सारी बातें जो उसको सुपीरियर बनाती हैं।
अल्लाह खैर।
तो जी देखा, बिरयानी जो है वो एक ट्रेडिशनल खाना बन चुका है Karachi वालों का। और बिरयानी की अगर बात की जाए तो बिरयानी जो है वो काफ़ी सारी जगहों पे बहुत सारी मशहूर बिरयानी मिलती हैं, जैसे कि बासित भाई ने अभी बताया फ़रहान बिरयानी है और दीगर काफ़ी सारे रेस्टोरेंट्स हैं, लेकिन नसीब का भी उन्होंने नाम लिया। लेकिन बात सारी वही है कि <clears throat> gulistan-e-johar एक मरकज़ी जगह है जहाँ पर आप अगर शाह फैसल कॉलोनी में रहते हो, आप मलीर में रहते हो, आप गुलशन में रहते हो, आप महमूदाबाद में रहते हो, पी सी एच एस में रहते हो, तो आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं gulistan-e-johar को। बाकी मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बिरयानी ज़रूर खा के मुझे कमेंट में बताइएगा। मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
उन्हीं का शूट करने आए थे।